दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे छात्र छात्राओं का हमने अक्सर कमेंट देखा है। उनका कहना था कि सर हमने मैट्रिक इंटर पास साल 2022 में किया है, हमने प्रोत्साहन राशि के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी कर दिया है, लेकिन मेरा आईडी Password अभी तक नहीं आ रहा है। इस video में प्रॉपर जानकारी देंगे कि इस आईडी Password को आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही इस आईडी Password को किनको दिया जा रहा है, जिसकी कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखाई जाएगी। इसलिए आप इस video को अंत तक देखिए ताकि पूरी जानकारी और पूरी स्टेप आप बारीकी से समझ पाए। Video अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को Subscribe करें ताकि आने वाले जितने भी video की नोटिफिकेशन होगी आपको मिल पाएगी। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी बताते हैं कि मैट्रिक इंटर जो प्रोत्साहन राशि के लिए आईडी Password दी जाती है, ये आईडी Password आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं।
दोस्तों अभी हम आ चुके हैं e kalyan के जो ऑफिशियल Website है, इस Website पे हम यहाँ पर दो तीन नई Update के बारे में भी जानेंगे, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट का हमने देखा था कि इससे पहले जिसे वो सेकेंड डिवीज़न थर्ड डिवीज़न से किए थे तो उनका लिस्ट में नाम नहीं आ रहा था। उनको बता रहा था आवेदन करते समय कि आपका नाम लिस्ट में नहीं है, तो वैसे अभ्यर्थियों का भी नाम इसमें ऐड कर दिया गया, उसकी भी जानकारी आपको बताएंगे। सारी जानकारी चेक करने के लिए आपको आ जाना है हमारे official website online update S T M dot in पर, और टेंथ वाले के लिए आपको यहाँ पर लिंक मिलता है, ट्वेल्थ वाले के लिए आपको यहाँ पर लिंक मिलता है। तो पहला काम आपको करना है कि आपको पहले आईडी Password के बारे में हम जानकारी समझते हैं कि जिनका आईडी Password अभी तक नहीं आया तो क्या करेंगे। तो इस Website पे आएंगे, नीचे इंपॉर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में पहला काम आपको स्टेटस चेक करना है। एक ऑप्शन मिलेगा चेक एप्लीकेशन स्टेटस, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा जाएगा। टेंथ ट्वेल्थ दोनों वाले के लिए हम बात कर रहे हैं कि इसी प्रकार आप भी चेक कर सकते हैं। तो जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर सर्च पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार यहाँ पर एक काम करना है बेनिफिशरी स्टेटस में, जैसे आपका नाम है, आधार नंबर है, उसके अलावे आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है, डीओबी है, आपका मार्क्स है, आधार पर डीओबी है, ये सभी आपका वेरीफाई होने चाहिए। इस प्रकार देखिए इनका अगर वेरीफाई है, इस प्रकार आपका वेरीफाई है और फिर आपको आईडी Password नहीं मिला है तो आपको कैसे आईडी Password मिलेगा उसकी सारी जानकारी हम समझाते हैं। किन स्टूडेंट का आईडी Password अभी नहीं दिया जाएगा उसके भी जानकारी समझिए। लेकिन एक और स्टूडेंट का आप देखिए इनका सभी डिटेल जो है वेरीफाई नहीं है, जैसे एक इनका जो बैंक अकाउंट है वो वेरीफाई नहीं है, जिस कारण से भी इनको आईडी Password नहीं मिलेगा। यहाँ पर कहने का मेरा मतलब है कि यहाँ पर जितने भी आपके डिटेल दिए गए हैं जब तक सारा वेरीफाई नहीं होगा तो आईडी Password आपको नहीं मिलेगा। अब देखिए सारा कुछ अभी हमने आपको दिखाया कि एक स्टूडेंट का वेरीफाई है तो उसका आईडी Password लेने की क्या तरीका वो समझिए। इसके लिए इसी Website पे हमने एक लिंक आपको दिया है get user ID and password, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको इस Website पर रिडायरेक्ट करेगा और यहाँ पर आप अपना टेंथ का जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर या ट्वेल्थ वाले हैं तो ट्वेल्थ वाला रजिस्ट्रेशन नंबर और जो मोबाइल नंबर आपने फॉर्म को फिल करते समय आपने डाला था उस नंबर को आपको डालना है और एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है सेंड का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार एक मैसेज आएगा, आपके नंबर पर एक मैसेज सेंड कर दिया गया है, आप ओके वाले पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर भी लिखा रहेगा कि मैसेज चला गया, आप मैसेज को चेक करें। उसके बाद आपको करना ये है कि फिर से आपको इसी Website पे आना है, एक ऑप्शन मिलेगा स्टूडेंट लॉगिन, जो आईडी Password अभी आपके नंबर पर चला गया होगा उसको डालकर आप यहाँ पर कैप्चा को डालकर लॉगिन करेंगे। इससे आगे फॉर्म को कैसे भरना है उस पर हमने डिटेल video बना दिया है। इस video को ख़त्म होने के बाद वो video आपको मिल जाएगा, आप जाकर देख लीजिएगा। दूसरी जो नई अपडेट आई है पोर्टल पे ही, जब आप यहाँ पर होम का जो विकल्प मिलता है जिस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे आपको दो काम करना है। जैसे काफ़ी सारे स्टूडेंट का जो नाम नहीं था सेकेंड डिवीजन थर्ड डिवीजन वाला का भी, तो यहाँ पर अब नाम जोड़ा गया है। आप सिंपली देखिए सेकंड थर्ड में आपको एस सी एस टी वाला का नाम होगा, ओबीसी वाले मत खोजिएगा। यहाँ पर आपको पेंडिंग लिस्ट पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी आपका आ, नाम होगा डिस्ट्रिक्ट का, उस डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करेंगे और इतने सारे जो स्टूडेंट है पेंडिंग वाले थे सबका नाम धीरे धीरे ऐड होते जा रहा है। तो आप आकर आप चेक करिए और आपका नाम है तो आप इसके लिए अप्लाई कर दीजिए। इसमें अगर नाम नहीं मिलता है तो फिर आपको नीचे वाले में एक ऑप्शन मिलेगा student list for new registration, जिस पे भी क्लिक करके आप चेक कर लीजिए। इन दोनों में आपका नाम 100% आ गया होगा। तो धीरे धीरे इसमें अपडेट होते जा रही है। जैसे ही इसका अंतिम तिथि निर्धारित होगी उसकी भी जानकारी देंगे, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा है कि इसका अंतिम तिथि क्या है, कब तक हम आवेदन कर सकते हैं। फिलहाल अभी कोई तिथि निर्धारित नहीं हुई है। जैसे ही अंतिम तिथि निर्धारित हो गई, फिलहाल अभी करीब ये जो आवेदन है एक डेढ़ महीना चलेगी। सभी छात्र छात्राएं अपना आवेदन करिए और इसका जो बेनिफिट है आप उठाइए। अगर कोई समस्या हो रही है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आपसे प्यारा सा रिक्वेस्ट है कि इस Website पे हमने आपके लिए व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल ही बनाया है, आप इस पे ज्वाइन करें, जिससे आने वाली सारी अपडेट आपको व्हाट्सएप और टेलीग्राम के माध्यम से आप तक हम साझा कर पाए।
दोस्तों अभी आपने देखा आईडी Password प्राप्त करने की जो भी जानकारी है हमने आपको बारीकी से समझाने की कोशिश किया। मैं आशा करता हूं ये video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को Subscribe करें आने वाले video की नोटिफिकेशन पाने के लिए। आईडी Password आ जाता है तो आगे की फॉर्म कैसे भरना है वो video आपको यहाँ पे मिल रहा होगा, क्लिक करके आप जाकर देख लीजिए, आपका कोई समस्या नहीं होगा। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।